हलो फ्रेंड्स आप सबका स्वागत है सेंपिल एंड यूनिक किचिन में मेरा नाम है शाल में आज में डावा इस्टाइल बिना भूने ब्यागन कवरताव बनाऊंगी मैंने इस स्टाइल में बनाया है आपको घीड़े की टेंशन लेने की जरुवत नहीं पड़ेगी ये बन इसके लिए सबसे पहले हमने दो बड़े बड़े बैगन लिये ये बड़े बैगन का भरता बहुत अच्छा बनता यह आप देख सेते हैं गोल गोल हमने बैगन लिये हैं यह हमने दो बड़े बैगन ले लिये हैं इसका अब हम बैगन का भरता बनाएंगे और इसे हमने पह काफी लोग बैगन का वरता कीड़े के चक्क में बनानी पाते इसलिए उन्हें टेंशन की जुरूत नहीं है आप कट करके बनाईए आपको कीड़ा भी आसानी से दिख जाएगा यह हम इसे अच्छे से कट कर लेते हैं यह देखिए हमने अगर बड़ा बैगन है तो चाल पीस कर लेते हैं नहीं तो हम दो पीसिस भी कर सकते हैं जैसे आप करना चाहें इससे हमारे कीड़े पता चल जाते हैं अब हम इसमें थोड़ा पानी डालते हुए इसका कैप लगा देते हैं कुकर का इसे डग देते हैं और इसे गैस पे रग देते हैं और इसकी दो सीटी ले ले बीडिये मेð अलग होजा अपुब Krashushulk learnt लीया है , फ्लीग होजा था टेस्टी खाने में बहुत स्वाधिछ लगता है , आप घर पर इसे बनाईगीस आपको बहुत पसंद आएगा और आप डरिये मत इस में कीड़े बिल्कुल नहीं निकलेंगी होगी मतलब अगर निकलते हैं बैगन में कीड़े तो वह आपको पहले ही पता चल जाएंगे तो आपका बैगन का भरता भी खराब नहीं होगा हम सारे बैगं को इसी तरिके से चील लेते हैं अब हम इन बैगं को इक हाथ में लेंगे और दौनों हातों से प्रेस करते हुएèces निचओड लेंगे हम अक्षे से निचोड लेते की बिलकुल भी मारब पानी नहiersक में तुम मँसा और दूसरे इसक नो ढूग कि यह बनाने में असानु खाने में बहुत सदा टेस्टी का है धिलिया बेगर हमारे राइच का भषता बनाने के लिए अब हम एकड़ाई के इसमें चाहिए बाते चाहिए ने नमस्थ назda और यंदर बाते हे हुआ रखे अट येकरबाने के चाहिए और में चीण करने चाहे कोई पत दो बहुत अच्छा होगा इसमें अब हम कट की हुई अद्रग डाल देंगी और कट की हुई हरी अद्रग कट की हुई motor अच्छा टेस्ट हाता है हला真的 तर दर डाल देते हैं मैं अनिय पवडर राड कर देते हैं और कश्मीरी लाल मिज पाड Border चाहते हैं तो अपनियन भी भून सकते हैं से हैं और इसे टमाटर को हम एक ने धक कर पकाते हैं ताकि टमाटर हमारे जल्दी म지ली से सॉफ्ट हो जाये तो कि अगमारे यां नहीं नहीं व NATшее है अम घहते हैं सिलिए effectivement अंटियों का बैंगान क सु Πर बहूं यहने शब्सrest Resist इनके भी बैगन का भरता बहुत टेस्टी लगता है यह देखे हमारी टमाटा बिल्कुल गल गया है इसक्तम सॉफ्ट हो गया है अच्छे से चमाटा पक गया हम इसमें बैगन जो हमने निछोड़के रखेते वह डाल देते हैं और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अच खाने में बहुत टेस्टी लगे इसमें अब हम नमक डाल देते स्वाद अनुसार और नमक को इसमें अच्छे से मिला लेते हैं यह आप घर पे जरू ट्राय करें और इस फीडियो को भी एंड तक देखें कि इसमें अभी आप काफी कुछ देखेंगे हम जो एड़ करेंगे और इसे आपको पता चलेगा कि हमारा हमें कितना बूनना है कि हमारा जब तक बैगन रहे गरम मसाला एड कर देते हैं कि कितना बूनना है यह पी पता रहेगा कि कितना चलाना है भी हम यह एंड तक पता चल पाएगा आपको और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे चलाते हमारी चो बेगन का बषता है वो कडाई से अलग होने लग जाता है तब हमारा ये चो बेगन का बाता ऑफ भड़ता है वो बनके तयार होसा है अब हमारी चो बेगन का बटा många कर देते और आरेसे मिक्स कर लेते हैं अच्छे मिक्स करते हैं ये मारा बैहिगन का तैयारा या चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए इस बटन को प्रैस्ट धन्यवाद झाल झाल